मतदान को एक घंटा बीच चुका है कई दिगजो के किसमत का फैसला आज हो जाएगा वाइनार्ट में राहूल गांधी की किसमत जो है जो वोट के रूप में मत पत्र में मत पेटी में बंद हो जाएगी किसमत जो है वो चुनाव की जीत और हार से तो नहीं तैह होती है यह तो बिल्कुल सही है और आज के शोर जी देखे मुस्कुरा भी रहे मेरी बात पर यहाँ पर मैं बता दू कि एक घंटे का समय बीच चुका है साथ बजे मतदान शुरू हुआ था एंडिये के भी कई मंत्री आज किसमत आजमार है और यह तस्वीरे आप हमें मिलने लगी है मतदान की बिल्कुल तो यह तस्वीरे इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं यह केरल से हमें तस्वीरे मिल रही हैं इस समय और मुख्यमंत्री केरल के पहुंचे हैं मतदान करने के लिए रज़त वोरा विशाल पांडे और अश्विन पांडे हमारे साथ मौझूद हैं मुझे जल्दी से रज़त का रुख कर लेना चाहिए रज़त जमू कश्मीर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं रज़त बताईए किस तरीके की तस्वीरे क्यूंकि 500 कंपनी फोर्स लगाई गई और एक-एक सीट पर एक चरण में मतदान हो रहा है जमू कश्मीर में आप बताएगे क्या तस्वीर हैं जी बिल्कुल जमू कश्मीर में जब भी चुनाव होते हैं तो समवेदे जिलता तो रहती ही है जमू लोकसभा चुनाव में दूसरे फेज में जो पोलिंग है वो जारी है और सुबह से ही जमू की हाई प्रोफाइल चीट के करें हम बात करें तो दो बार के सांचा जूगल जारा वोड करने पहुंच रहे हैं बुद्धे तो बहुत हैं कहना कै चाहिए अभी तो रेक्षन का दौर चल रहा है लेक्षन बहुत दिनों से हम चाहते हैं रेक्षन हो रेक्षन बोदी साबने करवा दिया बहुत अच्छा किया है बिल्कुल आपको बता दें शुमना जी यहाँ पर धारा 378 ने के बाद पहले ये चुनाव हैं और इसलिए हमने देख रहे हैं सुबह से बले ये शहर का इलाका है हमने देखा है कि शहर में अमूमन कम वोट डाले जाते हैं पर इस बार भारी तादाद में वोटर जो हैं वो पस्टाइम वोटर्स हो बारी तादाद में यहाँ पर पहुंच रहे हैं और उसके साथ थोड़ा राम लहर क्योंकि जो टीवी के राम है वो वहाँ पर चुनाव लड़ रहे हैं कम से कम परसेप्शन यही बनाने कुशिश की गई है क्या वहाँ पर समाधवादी पार्टी ने बार बार टिकेट जो बदले हैं उसका असर जमीन पर देखने के लिए मिल रहा है या पिर पार्टी एक जुट होकर यह चुनाव लड़ी है वजरत तस्वीरें भी दिखाएं कितनी लंबी कतारें हैं विशाल वहाँ पर अब बिल्कुल शोबना जी मैं सबसे पहले आपको तस्वीरें दिखा देता हूँ मेरट में सुबह से मैं देख रहा हूँ कि मद्दाताओं में काफी उत्सा है लोग लगातार मद्दान करने के लिए अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं किसी एक बूत की तस्वीर नहीं है हम जहां भी जा रहे हैं देख रहे हैं कि हर बूत पर बड़ी संख्या में लोग अपने मद्दान का प्रियोग करने के लिए यहां पर पहुच रहे हैं तो काफी उत्सा इस बार मद्दाताओं में दिखाई दे रहा है पहले चरण की पेक्षा दूसरे चरण में क्योंकि पहले चरण में मद्दान काफी कम रहा है तो लोग अब दूसरे चरण में मद्दान के लिए जादा निकल रहे हैं यहां पर क्योंकि बीजेपी ने अरुण गोविल को टिकट दिया है तीवी के राम रहे हैं तो आपने बिल्कुल सही कहा है यहां पर मूदी नाम के सहारे ही यहां पर जो अरुण गोविल है वो बाहर से आए बिल्कुल शोबना जी आपके साथ राम स्टूडियो में है और टीवी के जो राम है अरुण गोविल वो मेरट से चुनाव लड़ रहे हैं और उनके सामने सुनीता वर्मा जो की समाजवादी पार्टी की प्रत्याशी है वो चुनावी मैदान में है बियस पी ने देव रत त्यागी को टिकट दिया है तो ये कहा जा सकता है कि मेरट में इस बार लड़ाई काफी दिल्चस्प रहने वाली है क्योंकि समिक्रणों के लिहाद से मेरट लोकसभा सीट अगर यहां के जातिगत समिक्रण को देखें या अन्यमुद्दों को देखें तो ये कहा जा सकता ह कि लड़ाई बहुत दिल्चस्प रहने वाली है इस बार की चुराओंगी आपके पास जल्दी